नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूँ काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश की खबरों की। सामूहिक दुष्कर्म के आरोपी ने जिला जेल में बैरक की सीढ़ियों पर फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। झरना नाले के पास उनतीस मार्च को पति के सामने पत्नी का सामूहिक दुष्कर्म किया। दुष्कर्म आरोपी की जेल में आत्महत्या करने के मामले में जेल कर्मियों पर सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सवाल उठ रहे हैं। पूरा मामला आगरा का बताया जा रहा है। आगरा में रेलवे लाइन पर संदिग्ध परिस्थितियों में 22 वर्षीय युवक का शव मिला। रेलवे लाइन के पास रात में खेत पर मूंग की फसल की रखवाली करने गया था युवक। ट्रेन की चपेट में आने की आशंका जताई जा रही है। सूचना पर पहुँचे जीआरपी और क्षेत्रीय थाना पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुटे हुए हैं। थाना जैतपुर क्षेत्र के अंतर्गत गाँव नयपुरा आगरा इटावा रेलवे लाइन का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। राज्य सरकार की भूमि पर अवैध निर्माण करा रहे दो सपा नेताओं पर मुकदमा दर्ज किया गया है। लेखपाल प्रताप सिंह ने सपा नेता वशी शेर और अलादीन पर केस दर्ज करवाया है। दोनों सपा नेता सरकारी जमीन पर करीब 70 वर्ग मीटर पर अवैध निर्माण करा रहे थे। इससे पहले अपर नगर मजिस्ट्रेट के दौरे पर निर्माण न करने के लिए रोक लगाई गई थी। अंबेडकर नगर में बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने नेता और विधायकों को पार्टी से बाहर निकाल दिया था, जिसके बाद से जिले में ही नहीं पूरे प्रदेश भर में भूचाल आ गया था। बीएसपी कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों में गुस्सा है, जिसके चलते पदाधिकारी और कार्यकर्ता बसपा से इस्तीफा देकर इन पार्टियों से निकाले गए नेताओं के साथ खड़े हो गए हैं। बिजनौर में सोशल मीडिया पर महिला की पिटाई का वीडियो तेजी के साथ वायरल हो रहा है। महिला का पति कुछ दिन पहले ही उसकी मौत हो गई थी, जिसके बाद महिला और उसके ससुर के बीच जमीन को लेकर विवाद चल रहा था। सरेआम ससुर ने जंजीरों से बांधकर महिला की पिटाई कर दी। थाना हल्दौर के एक्सचेंज का ये पूरा मामला। इस वायरल वीडियो को लेकर पुलिस कुछ भी बताने को तैयार नहीं है। बुलंदशहर में खेत की मेड़ को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में दबंगों ने महिलाओं को जमकर पीटा। उल्टा पुलिस ने पीड़ित पक्ष के खिलाफ ही मुकदमा दर्ज कर लिया है। थाना खुर्जा देहात क्षेत्र का ये पूरा मामला। बुलंदशहर में ट्विटर के एमडी मनीष महेश्वरी और India हेड अमृता त्रिपाठी के खिलाफ कोतवाली खुर्जा में देशद्रोह की तहरीर दी गई है। प्रवीण भाटी ने तहरीर में ट्विटर और ट्विटर के अफसरों के खिलाफ देशद्रोह की धाराओं में एफआईआर दर्ज करने की मांग की है। ट्विटर पर आरोप है कि विश्व के नक्शे पर भारत के मानचित्र से कश्मीर और लद्दाख को अलग दिखाया गया है। कानपुर में 2022 चुनाव की बिसात बिछने लगी है। खेला होई के बाद अब चंदा चोरों से सावधान की होर्डिंग लगी है और जो कि घनी आबादी के बीच लगाई गई है। साउथ सिटी के सजान चौराहे पर होर्डिंग जो लगी हुई है वो चर्चा का विषय बनी है। ये होर्डिंग कब और किसने लगवाई, इस बात का अब तक खुलासा नहीं हो पाया है।
कानपुर के घाटमपुर का पतारा बनवा गौ संरक्षण केंद्र गौवंशों के लिए कब्रगाह बन गया है। ग्रामीणों के मुताबिक दो महीने में सैकड़ों गौवंशों की मौत हो चुकी है। गौशाला के बगल में गौवंशों के क्षत विक्षत पड़े शवों को कुत्ते और चील कौवे नोच रहे हैं। शिकायत के बाद भी प्रशासन इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। गौ संरक्षण केंद्र गौवंशों के लिए फिलहाल कब्रगाह बना हुआ है। मथुरा के वृंदावन में उत्तर भारत के विशालतम श्री रंगनाथ मंदिर में ठाकुर गौदा रंग मन्नार विराजित हुए हैं। ठाकुर जी के दर्शन के लिए भक्तों की भीड़ मंदिर परिसर में उमड़ पड़ी है। मंदिर प्रबंधन कोरोना गाइडलाइंस का पालन कराते हुए भक्तों को दर्शन की सुविधा भी उपलब्ध करा रहा है। मऊ में पीएम स्ट्रीट वेंडर के तहत रेहड़ी पटरी वालों के लिए कैंप लगाया गया, जिसमें दुकानदारों और ठेला लगाने वालों के लिए ऑनलाइन पंजीकरण किया जा रहा है, जिससे दुकानदारों को सरकार से आर्थिक लोन मिल सके और वे अपने परिवार की आजीविका चला सके। सरकार इस योजना के तहत पहले दस हजार का ऋण देगी और ऋण चुकाने के साथ ही सरकार बीस हजार रुपए का लाभ भी उन लाभार्थियों को दे सकती है। 2022 के विधानसभा चुनाव से पहले पश्चिमी उत्तर प्रदेश की सियासी नब्ज टटोलने के लिए बीजेपी में गतिविधियां तेज हो गई हैं। प्रदेश प्रभारी राधा मोहन सिंह वेस्ट यूपी के दौरे पर हैं, जहां सबसे पहले वो गाजियाबाद पहुंचे। गाजियाबाद में संगठन के महत्वपूर्ण पदाधिकारियों से बात करने के बाद उन्होंने मेरठ का रुख किया। मेरठ में प्रदेश के सह संगठन महामंत्री कर्मवीर और क्षेत्रीय अध्यक्ष मोहित बेनीवाल और कुछ पदाधिकारियों से गोपनीय बैठक की। गोपनीय बैठक का सिलसिला कई घंटे तक चला। बैठक के बाद मीडिया ब्रीफिंग में पूछे गए सवालों में उन्होंने वृक्षारोपण, वैक्सीनेशन और मेरा बूथ प्लास्टिक मुक्त को बैठक का एजेंडा बताया। यूपी में चल रहा जिला पंचायत अध्यक्ष का चुनाव बेहद रोमांचक होता हुआ नजर आ रहा है। चुनाव में जीत के लिए साम, दाम, दंड और भेद अपनाए जा रहे हैं। प्रदेश की कुछ सीटों को छोड़कर सभी सीटों पर एसपी और बीएसपी की आमने सामने की टक्कर है। वहीं यूपी के पीलीभीत जनपद में जिस तरह की राजनीति देखने को मिल रही है, वो हर किसी को हैरान करने वाली है। पीलीभीत में पंचायत चुनाव तो खत्म हो गया है, लेकिन चुनाव में हार का मुंह देख चुके गांव के ही दबंग प्रधान पद के प्रत्याशी ने एक घर में घुसकर जमकर मारपिटाई की है। दबंग प्रधान प्रत्याशी का मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। पीड़ित परिवार की तहरीर पर पुलिस ने नौ लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। और इसी के साथ यूपी की खबरों में इतना ही, लेकिन तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.